यूपी के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने गुरुवार को समाजवादी पार्टी पर बड़ी बात कही। उन्होंने रामनवमी पर सपा सांसद प्रोफेसर रामगोपाल यादव के बयान पर कड़ा ऐतराज जताया। उन्होंने कहा, इंडी गठबंधन के लोग खास तौर पर समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने जिस तरह सनातन धर्म पर चोट की है, मैं उसकी कड़ी निंदा करता हूं। डिप्टी सीएम ने कहा, रामलला के मंदिर में करोड़ों की संख्या में श्रद्धालु रामनवमी पर पहुंचे थे, इससे इनकी छाती पर सांप लौट गया है। डिप्टी सीएम ने कहा कि इन्होंने सनातन धर्म को मानने वालों को ढोंगी बताया है, इनका समाज से बहिष्कार होना चाहिए। बताते चले कि सपा सांसद रामगोपाल यादव ने मीडिया के सवालों के जवाब देते हुए एक बड़ी बात कही थी। उन्होंने कहा था कि रामनवमी हमेशा बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाई जाती रही है, लेकिन अब कुछ लोगों ने इसका पेटेंट करा लिया है, लेकिन यह उनकी बपौती नहीं है। सपा सांसद ने कहा कि करोड़ों लोग हजारों वर्षों से रामनवमी मनाते आ रहे हैं और इस देश में सिर्फ एक राम मंदिर नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 26 अप्रैल को बरेली में रोड शो करने जा रहे हैं। बरेली लोकसभा प्रत्याशी छत्रपाल सिंह गंगवार के पक्ष में राजेंद्र नगर के स्वयंवर बारात घर से शिवाजी मार्ग होते शहीद पंकज अरोड़ा चौक पर रोड शो का समापन होगा। माना जा रहा है, संभावना जताई जा रही है कि राजेंद्र नगर में प्रसिद्ध बांके बिहारी मंदिर में भी मोदी माथा टेक सकते हैं। रोड शो के लिए भाजपा कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों ने तैयारियां शुरू कर दी है। बरेली संसदीय लोकसभा सीट के लिए तीसरे चरण में 7 मई को मतदान होना है। यहां से भाजपा ने छत्रपाल सिंह गंगवार को मैदान में उतारा है। उनके हाथों को मजबूत करने के लिए पहले मुख्यमंत्री ने जनसभा की थी। इसके बाद अब 26 अप्रैल को रोड शो के दौरान जनता से छत्रपाल के लिए समा बांधेंगे। पीलीभीत संसदीय सीट के बहेड़ी विधानसभा में पहले चरण में 19 अप्रैल को मतदान होना है। परसाखेड़ा स्थित वेयर हाउस से 444 पोलिंग पार्टियों को पुलिस और प्रशासनिक अफसरों की मौजूदगी में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच रवाना किया गया। चुनाव में 1750 कार्मिकों की ड्यूटी लगाई गई है, जो कल सुबह 7 बजे से शाम 6 बजे तक मतदान कराएंगे। मतदान में लगाए गए कर्मचारियों की पहले ही प्रशिक्षण करवा लिया गया था। पोलिंग पार्टियां लेकर जाने वाले वाहनों के चालकों को परसाखेड़ा स्थित पार्किंग कैंप बनाया गया है। बरेली में दूसरे समुदाय की युवती के साथ जा रहे युवक के हाथ में कलावा बंधा देखकर पीर बहोड़ा में कई लोगों ने मारपीट कर दी। मौके पर पहुंची इज्जतनगर पुलिस युवक और उससे मारपीट करने वाले छह आरोपियों को पकड़कर थाने ले आई और उनका शांति भंग करने के आरोप में चालान कर दिया। इज्जतनगर की छोटी विहार में रहने वाले आनंद ने बताया कि वो फिनिक्स मॉल में एक कंपनी में काम करते हैं। कंपनी के काम से चौदह अप्रैल को वो दूसरे समुदाय की अपनी सहकर्मी के साथ जा रहे थे। पीर बहोड़ा मजार के पास वहां मौजूद लोगों ने उनके हाथ में कलावा बंधा देखकर उनका और युवती का नाम पूछा। इसके बाद उन पर हमला कर दिया। वो बताते रहे कि वो कंपनी के काम से आए हैं, लेकिन आरोपियों ने एक नहीं सुनी, उसे टुकड़े टुकड़े करने की धमकी भी दी। इसी तरह भागकर वो थाना इज्जतनगर पहुंचे और शिकायत की।
बरेली में आंवला लोकसभा के प्रत्याशी सैयद आबिद अली ने नामांकन के लिए जाते समय हिंदुस्तान धर्म कांटा पर अपने समर्थकों को संबोधित किया। उन्होंने सपा व भाजपा दोनों को ही आड़े हाथों लेते हुए कहा कि पहले रुचि बीरा और अब नीरज मौर्य को टिकट देकर सपा ने ये दिखा दिया कि वो आंवला की जनता को केवल वोट के लिए इस्तेमाल करना चाहती है। इस बार आंवला की जनता बसपा प्रत्याशी को वोट देकर सबक सिखा देगी। अपने पहले बयान पर सफाई देते हुए कहा कि डॉक्टर होने पर ही तो वह इलाज करेगा, सांसद क्या डॉक्टर है जो इलाज करेंगे। सपा व भाजपा दोनों ने ही मुझे चुनाव आयोग से नोटिस भिजवाने का काम किया है। वहीं आज कलेक्ट्रेट पहुंचकर सैयद आबिद अली के नामांकन पत्र दाखिल किया। बरेली में ग्राहक बुलाने को लेकर दो दुकानदारों में आपस में विवाद होना शुरू हो गया। इसके बाद मारपीट के दौरान एक दुकानदार घायल हो गया। उसे उपचार के लिए निजी अस्पताल भर्ती कराया गया, जहां उसकी मौत हो गई। थाना भम्योरा क्षेत्र के ग्राम बल्लिया निवासी शिवदयाल की बल्लिया में दुकान है, जहां पर ग्राहक बुलाने को लेकर पड़ोसी दुकानदार से विवाद हो गया, जिसके बाद आप है कि पड़ोसी दुकानदार ने शिवदयाल के साथ मारपीट की उपचार के लिए उसे निजी अस्पताल भर्ती कराया गया, जहाँ उसकी मौत हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव का पंचनामा भर पोस्टमार्टम को भेजकर जांच पड़ताल शुरू कर दी। बरेली में दहेज की एक नवविवाहित की उसके ससुराल वालों ने हत्या कर दी। जब इसका पता उसके मायके वालों को चला तो उन्होंने ससुराल वालों के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराई है। वहीं घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। महिला के पति को हिरासत में ले लिया गया है। थाना बहेड़ी के गांव खिरनी निवासी राजवीर ने अपनी बेटी पूजा का विवाह शीशगढ़ के दोपहरिया निवासी प्रेम से 11 मार्च को किया था। पूजा के भाई मानवीर ने बताया, कम दहेज का ताना देकर उसकी ससुराल वाले उसे प्रताड़ित करते थे। बुधवार की शाम को उसकी बहन की दहेज की खातिर गला दबाकर हत्या कर दी गई। जब इसकी जानकारी पूजा के परिजनों को हुई तो वो उसकी ससुराल गए तो देखा पूजा का शव जमीन पर पड़ा था। मायके वालों ने इसकी जानकारी पुलिस को दी। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। बरेली में ट्रेन से यात्रा कर रहे अधेड़ की मौत हो गई। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। जीआरपी इंस्पेक्टर से मिली जानकारी के अनुसार आज सुबह जलंधर से बहराइच दिशा की ओर जाने वाली जलियाबाग एक्सप्रेस में यात्रा कर रहे राम मनोरथ की मुरादाबाद से ट्रेन गुजरते ही हालत खराब हो गई। बरेली जंक्शन पहुंचने से ही यात्री ने दम तोड़ दिया। जीआरपी ने अधेड़ के शव को नीचे उतारकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मृतक की जेब से मिले कागजातों के आधार पर वह मूल रूप से बहराइच का रहने वाला बताया गया। वो अपने भाई बुधसेन से मिलकर अपने घर वापस लौट रहा था। बरेली में अज्ञात वाहन की टक्कर से बाइक से जा रहे दो सगे भाइयों की मौके पर ही मौत हो गई। जब इसका पता मृतक के परिजनों को चला तो कोहराम मच गया। घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और वाहन की तलाश शुरू कर दी है। थाना भुता के गांव अगतपुर खमरिया निवासी हरीश का बेटा अखिलेश कुमार और छोटा बेटा सुनील कुमार बुधवार को बरेली से अपने घर जा रहे थे। जैसे ही उखनी बाइक मरेला चौकी के पास पहुंची, पीछे से तेज गति से आ रहे वाहन ने उन्हें टक्कर मार दी, जिससे दोनों ही भाइयों की मौके पर ही मौत हो गई। घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने शवों का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।
बरेली में ऑल इंडिया मुस्लिम जमात के राष्ट्रीय अध्यक्ष मौलाना मुफ्ती शहाबुद्दीन ने साक्षी महाराज जी के बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि मुसलमानों को साक्षी महाराज जी बदनाम कर रहे हैं। मैं उनको चैलेंज करता हूं कि पूरे भारत से एक मुसलमान का नाम बता दें जिसकी चार बिम्बिया और चालीस बच्चे हैं। अब मुसलमान समझदार और पढ़ा लिख गया है, उसके यहाँ दो तीन बच्चे और एक बीवी के अलावा परिवार में कुछ भी नहीं मिलेगा। चूंकि इस्लाम मजहब ने जायज और नाजायज के दायरे में रहकर कार्य करने की अनुमति दी है, मगर साक्षी की के यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है। उनको चाहिए कि मुसलमानों को बदनाम करना बंद कर दें। बच्चे कितने होंगे या कितने नहीं होंगे और ये जमीन, ये सब खुदा की नेमतों में से एक नेमत है और खुदा जिसको चाहता है उसको अपनी नेमत से नवाजता है। साक्षी जी को चाहिए कि वो समाज को तोड़ने का काम बंद कर दें, वरना कुछ दिनों के बाद इनका भी गुरूर और घमंड खुद ब खुद टूट जाएगा।